नमस्कार स्वागत है आपका S2D की स्पेशल पोर्ट में मैं हूँ आपके साथ अनुशर्मा तो जैसे ही आप सबी जानते हैं कि जो चुनाबी मुद्दों का बिगुल है बच चुका है दोनों ही पार्टियों ने अपने उमीदबारों को जो परचार है वो जोरों सोरों से कर ही है और दोनों ही पार्टियों ने अपने उमीदबार जो है वो चुनाबी मैदान में उतार दिया है इसी के चलते आज हम आए हैं चुनाबी मुद्दों को लेकर जो हमीरपुर के बार्ड नबर 11 में जहां से कॉंग्रेस के समर्थित उमीदबार देवी दास सहंसा पाश् ही है या पहले भी कभी पहले मैं चुनाब दो बार लड़ा था तो मैं जीत नहीं सका उसके बार नोमीनेटर हुआ था लेड़ दो साल के लिए तो मैंने बहुत काम करवाए हैं गाउं में बार नमबर 11 में तो सर आप हमें बताए कि इस बार जो आप चुनाब लड़ रहे हैं तो आपका मतलब लोगों के बीच जाकर जो परचार कर रहे हैं वो किस तरह से आपका सहयोग दे रहे हैं लोग तो बहुत अच्छे स्पॉंस मिल रहा है ऐसी कोई बात नहीं है जाँ जाँ ना गया है लोगों ने मेरा बहुत दिल से ते दिल से जो आपका किया है और वो चाहते भी हैं मुझे कि आप आए और टाम करें तो सर आप हमें बताए कि जो बार नमबर 11 में लोगों के लिए जो प्रात्मिकता हैं रहेंगी जो विकास होगा उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में जो मैं दो साल पहले 2017 में नौमिनेटर पार्षर था कोछ काम मैंने किये थे जैसे सडक का और स्री लाइट का तो अब जो बचे हुए या पिछले पार्षर ने जो काम नहीं किये हैं और भी कोई काम होगे बो प्रात्मिका के हदार पर पूरे किये जाएगे तो सर आप हमें बताएए कि बार्षर नंबर 11 में आप पहले भी चुनाब लड़े थे आपने तो आप बताएए हमें कि पहले जो आपने काम करवाया था और इस बार आप क्या-क्या मतलब आपकी प्रात्मिकताय रहेंगी बार्षर में आप क्या-क्या काम करवाएंगे बार नमबर ग्यारा के सभी बासियों को नब बारसवा लोडी की हार्दिक सुभकामना है मैं देविजाश शाहिंशा अपने बार नमबर ग्यारा से पारसद के लिए उमीदवार हूँ मैंने मेरी आप से आप सभी से हाद जोड़कर बिंती है कि आप अपना कीम्टी बोट दे कर मुझे सेवा का मोका दें मैंने पहले भी कई काम किये हैं आपके बार में स्ट्रीट लाइट एवं सड़क आदी काम करवाए हैं मुझे इस बार भी मोका दें ताकि बार के बाकी के काम भी करवा सकूं दन्यवाद सर तो ये आपने जाना की जो बार नमबर 11 से देविदास जी हैं वो इस बार चुनावों में उते हैं और उन्होंने बताये कि बार में जो भी समस्या होगी लोगों की कोई भी समस्या रहेगी उसको तुरंत ही जल्द ही हल करवा दिये जाएगा और जो भी सडकें कहीं से तूटी हैं कहीं में गड़े पड़े हैं उनको पूरी तरह से दुरुस्त किया जाएगा एस टूडे सैनल की स्पेशल पोर्ट मैं हूँ अनुशर्मा